आज की दुनिया में जैसा सामाजिक धांचा है, जिस तरह से जीवन के कई पहलू व्यवस्थित हैं, उसकी वज़ा से महिलाओं को पुरुशों से कही ज्यादा सेहत का ध्यान रखना पड़ता है. सिर्फ इसी लिए कि प्रकृती ने महिलाओं को बच्चे पैदा करने के लिए एक बहुत ही विस्तरित सिस्टम दिया है. हम सभी किसी महिला के गर्ब से ही पैदा हुए हैं, तो अंदर एक विस्तरित व्यवस्था है. अगर आप अतीत को देखें, तो आम तोर पर महिलाएं 15-16 साल की उम्र से अपनी जीवन की प्रजनन प्रणाली का इस्तमाल शुरू कर देती थी. वे शायद जीवन भर या कम से कम उनके पूरे प्रजनन जीवन में किसी तरह से अपनी प्रजनन प्रणाली का उप्योग करती थी. अगर किसी महिला के जीवन में 6, 7 या 8 बच्चे होते थे, तो शायद वो पूरा जीवन व्यस्त रहती थी. तो प्रजनन अंगों का एक तरीके से उप्योग होता था. इस वज़ा से महिलाएं वैसी चीज़ों का सामना नहीं करती थी, जैसे आज कर रही हैं. एक और कारण ये है कि पुरुष और महिला दोनों ही शारेरिक रूप से बहुत महनत करते थे. शारेरिक महनत की वज़ा से पेट के आसपास कभी कोई चर्बी नहीं होती थी. कम उम्र में अगर कोई लड़की पेट पर चर्बी जमा कर लेती है, तो वो खुद परेशानी को बुलावा दे रही है. इसके बारे में कोई दोराय नहीं है. ये जीवन के कई वानशेक और दूसरे पहलूँँ पर निर्भर करता है कि ये कब होता है, पर पेट पर चर्बी जमा हो जाए, तो एक युवा महिला पक्का परेशानी को बुला रही है. समस्याए होंगी. शायद वो आफिस में काम करती हैं. इसलिए परियाप्ट शारिरिक गतिविथी नहीं होती, पर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उस काम में ज्यादा शारिरिक महनत नहीं है. अगर आप किसी खेत में काम करती हैं, तो बात अलग है. मुझे लगता है कि आप जिन समस्याओं की बात कर रही हैं, वो ज्यादा तर शेहरी महिलाओं में हो रही हैं. क्योंकि उनकी शारिरिक गतिविथी कम है, बले ही वो सुभ़े आदा घंटा या एक घंटा व्यायाम करती हैं, पर बाकी समय वो बस बैठी रहती हैं. तो इस वज़ा से उस हिस्से में परियाप्त गतिविधी नहीं होती. ये एक वज़ा है. दूसरी बात ये है कि प्रजनन प्रक्रिया का उप्योग नहीं किया जाता. ये एक और वज़ा है. तो अगर आप अपनी प्रजनन प्रक्रिया का उप्योग नहीं कर रही हैं, यानि अगर आप 21 साल की उम्र से पहले बच्चा पैदा नहीं कर रही हैं, तो ये बहुत महत्वपून है कि आपको हट योग जरूर करना चाहिए. अगर आप जिम करते हैं या दौडते हैं, ये पिर भी ठीक है, पर अगर आप सिर्फ जिम में मास पेशियां बना कर फिट दिख रहे हैं, तो ये अच्छा नहीं है. आपको तीवर हट योग करना चाहिए. बारा साल की उम्र से अगर कोई बच्ची हट योग करना शुरू कर देती है, तो ये सभी समस्याएं जिन्हें ज कि अगर किसी महिला के प्रजनन स्वास्थय को बिना प्रजनन के अच्छी स्थिती में बनाए रखना है, तो ये बहुत जरूरी है कि कुछ चीज़ें की जाएं. और आप इसके लिए जो कर रही हैं, उसका ज्यादातर हिस्सा आपके सीने या पेट के हिस्से पर केंद्रित होना चाहिए. इसकी एक तरह से कसरत होनी चाहिए. ऐसी कोई प्रणाली नहीं है जो हट योग की तरह इस पर काम करती है. हट योग की प्रणालियां इस पर काम करेंगी और ऐसे विशेश आसन और प्रक्रियाएं हैं जिन्हें सिखाया जा सकता है. अगर वो ऐसा करती हैं त बहुत परिशान रहती हैं एक समय था जब सिर्फ आपका परिवार या आपके बच्चे या आपके पती या करीबी दोस्त ही आपको परिशान कर सकते थे अब दुनिया भर में आपकी दोस्ती है और कोई भी आपको कभी भी परिशान कर सकता है तो बस एक मेसेज ही काफी है औ और आप अगले तीन दिनों तक उसकी चिंता करते हैं, किसी भी वज़ा से मैं किसी एक चीज पर दोश नहीं डालना चाहता। ये एक आम बात हो गई है कि सभी तनाव में रहते हैं, तो इसे भी बहुत आसानी से हैंडल किया जा सकता है। ये चीज़ें बढ़ जाएंगी, क्योंकि आज मुझे लगता है कि ग्रामीन आदिवासी सभी प्रकार की महिलाओं को मिला कर मेरे ख्याल से बच्चे पैदा करनी की आउसात अमर 22 के आसपास हो गई है। पर मुझे विश्वास है कि अगले 25 सालों में ये शायद 35 हो जाएगी अपना खयाल रखने का मतलब दवाई लेना या डॉक्टरों के बारे में नहीं है। आपको योग प्रक्रिया शुरू करनी चाहिए ताकि शरीर में एक तरह का संतुलन आए। सिस्टम में रसायनिक संतुलन हो, सिस्टम में हॉमोनल बैलेंस हो, जिससे सभी ग्रंथियों का अस्त्राव अच्छे से और संतुलित तरीके से हो, अगर ऐसा हो रहा है, तो उन्हें ये गेर जरूरी बीमारिया नहीं होंगी। ठीक है, कुछ प्रतिशत लोगों को हमेशा कोई न कोई शरीरिक बीमारी होगी, जो एक अलग बात है, पर अभी ये प्रतिशत बहुत है, हमारा समाज भीमारी के एक अप्राकृतिक स्तर पर पहुँच रहा है, इसे ठीक करना होगा, ये बहुत जरूरी है. झालो झालो